हेलो स्टूडेंट, मैं रमाकांत स्वागत करता हूँ आज के इस वीडियो में, जिसमें हम लोग जानेंगे कि आप लोग Academy के साथ साथ आप PM Yasasvi scholarship exam की तैयारी कैसे करेंगे। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोग चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा अच्छे लगे तो अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए। तो चलिए हम लोग सब कुछ समझते हैं। उससे पहले कुछ और आपको जानकारी देना है जिनके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। जिससे जो बच्चे अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं वो फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि इसका लास्ट डेट है दस अगस्त। उससे पहले अगर जो फॉर्म भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं। फॉर्म भरने का कंप्लीट वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है। इस वीडियो को देख करके आप लोग फॉर्म पूरा अच्छे से भर सकते हैं। फिर भी अगर जो आपको कोई दिक्कत आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लीजिएगा। बच्चे कह रहे थे कि ओटीपी नहीं आ रहा है, तो वो आप लोग थोड़ी देर बाद ट्राई कर सकते हैं, आपका ओटीपी आ जाएगा। ठीक है, अगर जो ओटीपी नहीं आ रहा है तो सर्वर स्लो चल रहा होगा। ठीक है बच्चों, बाकी अगर जो और ज़्यादा समस्या हो रही है तो आप लोग जाइए साइबर कैफ़े पर, वहाँ से आप लोग फॉर्म भरवा सकते हैं। साइबर कैफ़े पर जाएंगे तो आप लोग जो डॉक्यूमेंट मांगेंगे वो दे दीजिएगा। उसके बाद में आपका फॉर्म वो लोग जल्द से जल्द भर कर दे देंगे। ठीक है, और कोशिश करिए आप लोग कि पाँच पाँच अगस्त तक सब लोग फॉर्म भर दें, क्योंकि जब लास्ट दिन आ जाते हैं तो इसके जो साइट होते हैं, ठीक है, सर्वर कहते हैं बहुत स्लो चलता है, फॉर्म भरने पर प्रॉब्लम होती है। तो कोशिश करिए जल्द से जल्द भर लीजिए या भरवा लीजिए आप लोग। अगर जो आप खुद से भरना चाहते हैं मोबाइल या लैपटॉप से, तो ये वीडियो देख करके आप लोग अच्छे से भर सकते हैं पूरा फॉर्म। इसके बाद में बच्चों का सबसे ज़्यादा कमेंट आ रहा है, उसकी भी चर्चा कर लेते हैं। लास्ट में हम लोग इसके बारे में चर्चा कर लेंगे, आप लोग Academy के साथ में PM Yasasvi scholarship की तैयारी कैसे करेंगे। ठीक है, तो देखिए बच्चों का सबसे ज़्यादा कमेंट ये आ रहा है कि कौन से कैटेगरी, क्या जनरल वाले इसका फॉर्म भर सकते हैं या नहीं भर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कौन कौन सी कैटेगरी भर सकते हैं। ओबीसी भर सकते हैं, उसके बाद में ईबीसी, उसके बाद में डीएनटी। ठीक है, ये तीन कैटेगरियाँ अगर जो आप संबंधित हैं इनसे तो क्या होना चाहिए, आप फॉर्म भर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जनरल की ना चर्चा हुई है, ना एस सी एस टी की चर्चा हुई। ओबीसी को तो डायरेक्ट लिख दिया कि ओबीसी वाले बच्चे भर सकते हैं। अगर जो आप जनरल हैं या एस सी एस टी हैं, ठीक है, या फिर आपका कोई और कैटेगरी है, अगर जो आप ई बी सी के अंतर्गत या डी एन टी के अंतर्गत आते हैं तो फॉर्म भर सकते हैं। आप इसको पता कर लीजिएगा कि आपकी कैटेगरी जनरल है तो कैसे पता करेंगे, ठीक है, कि ई बी सी के अंतर्गत आते हैं या नहीं। ठीक है, कहीं जा कर के पता कर लीजिए आप लोग, या तो साइबर कैफ़े वालों से पता कर लीजिए या अपने मम्मी पापा से पूछ लीजिए, ठीक है, कि इनकी कैटेगरी इनके अंतर्गत आएगी कि नहीं। बाकी सब इन सब के सब की जो योग्यता है, ठीक है, इसके बारे में मैंने बताया है कि उनकी इनकम जो माता पिता हैं उनकी इनकम आय कितनी होनी चाहिए, ढाई लाख होनी चाहिए। ये सब का प्रॉपर वीडियो हमारे चैनल पर पड़ा है, अगर जो नहीं देखा आप लोगों ने तो जा कर के देख लीजिएगा, जिसमें मैंने बताया है योग्यता क्या होनी चाहिए, ठीक है, कितना पैसा मिलेगा पास होते हैं अगर जो एग्ज़ाम, ठीक है, एग्ज़ाम कब होगा, फॉर्म अगर जो गलत हो गया तो सही कैसे करेंगे, सब कुछ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जा कर के आप लोग अच्छे से देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको बताया गया कि डेट ऑफ बर्थ कितना से कितना होना चाहिए नाइन्थ वालों का और ग्यारह वालों को। आप लोग को मालूम होना चाहिए जो बच्चे आठ पास हुए हैं वो इस फॉर्म को भरेंगे, आठ पास हुए हैं नौवीं में एडमिशन कराए हैं वो बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं, और जो बच्चे दस पास होकर के ग्यारहवीं में एडमिशन लिए हैं वो बच्चे इनका फॉर्म भर सकते हैं। यहाँ पर देखिए उत्तीर्ण लिखा गया है, आठवीं और दसवीं उत्तीर्ण होना चाहिए बच्चे को, तभी फॉर्म भर सकते हैं। और इसमें देखिए सबसे महत्वपूर्ण बात ये दी गई है कि लड़के और लड़कियाँ दोनों लोग फॉर्म भर सकते हैं। बाकी इसका पेपर पैटर्न कैसा है सब कुछ बताया गया है, आप लोग वीडियो डिस्क्रिप्शन चेक करिए, वहाँ पर मिल जाएगा, वो आप आराम से जा कर के देख सकते हैं। इसके बाद में चलिए चर्चा कर लेते हैं आप लोग Academy के साथ में तैयारी कैसे करेंगे, ठीक है। Academy की तैयारी आप लोग अपने कॉलेज से, स्कूल से पढ़ते रहिए, ठीक है। इसके बाद में अगर जो आप लोग PM Yasasvi scholarship की तैयारी करना चाहते हैं तो इसके लिए हमने लेकर आया है अग्नि बैच, ठीक है। मैंने इसके बारे में बहुत बार बताया था कि हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं अग्नि बैच, ठीक है। अग्नि बैच हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। इसकी क्लास बहुत जल्द स्टार्ट होने वाली है। आ, आप लोग की क्लासेस जल्दी स्टार्ट होने वाली है। कितनी तारीख से स्टार्ट होगी? आ, आज कौन सा तारीख है? आज है छब्बीस तारीख है ना, छब्बीस तारीख है तो सत्ताईस नहीं अट्ठाईस, ठीक है, अट्ठाईस तारीख से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। अट्ठाईस जुलाई से, अट्ठाईस जुलाई से आपकी क्लासेज स्टार्ट हैं, जिसका टाइम टेबल अभी मैं डिस्कस करने वाला हूं। अगर जो आप अग्नि बैच में जोड़ करके तैयारी करना चाहते हैं तो यूट्यूब पर जितनी भी क्लासेज मिलेंगी आपको वो फ्री मिलेंगी। बच्चे पूछ रहे थे इसका क्लास फ्री कर दीजिए तब हम तैयारी कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं कर सकते हैं। तो ठीक है बच्चों, हमने आपकी डिमांड पर जितनी भी क्लासेज यूट्यूब पर रहेंगी उनको मैंने फ्री कर दिया, ठीक है। इसमें क्या आएंगे आपको चैप्टर वाइज क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। बहुत से बच्चे एन बी एस की तैयारी कर चुके हैं या फिर बोर्ड एग्जाम दिए हैं, तो मुझे पूरा आशा उन्होंने अच्छे से तैयारी किया होगा। अगर जो अच्छे से तैयारी किए हैं तो इस एग्जाम को क्रैक करने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि जितने भी कॉन्सेप्ट पढ़े हैं सब कॉन्सेप्ट यहाँ पर आएगा। क्योंकि बताया गया सिलेबस में कि अगर जो कोई बच्चा ग्यारहवीं के लिए फॉर्म भरा है तो उसका सिलेबस क्या है, दसवीं, ठीक है। दसवीं में जो आपने पढ़ा है एन सी ई आर टी वहीं से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। जो बच्चा नौवीं का फॉर्म भर रहा है और आठ पास हुआ है तो ठीक है, उसमें क्या आठवीं का एन सी ई आर टी का क्वेश्चन आएगा। इनके कहने का मतलब कि एन सी ई आर टी पिछला कक्षा जो पढ़ा है वहीं से आएगा, लेकिन से ऐसा होता नहीं है, उसे थोड़ा सा लेवल उठा करके क्वेश्चन देते हैं, ठीक है। क्वेश्चन का लेवल क्या होता है, थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो आप लोगों ने एन सी ई आर टी वगैरह कवर किया है तो जो उससे ऊपर के क्वेश्चन है मैं इस सेशन में कवर कराता हुआ चलूँगा। बाकी जो बच्चे नवोदय का फॉर्म भरे हैं उसके बाद में उनका सिलेक्शन हो जाता है, वो भी बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं। ऐसा मत सोचें कि फॉर्म मेरा नवोदय निकल गया है तो ये फॉर्म ना भरें, ठीक है, वो अलग है ये अलग है। अगर जो आप फिर भी फॉर्म भरते हैं उसके बाद में ये भी एग्ज़ाम पास करते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलेगा। स्कॉलरशिप के बारे में बहुत अच्छे से बताया गया कितना मिलेगा, कब मिलेगा, ठीक है, कैसे मिलेगा। वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करके जा करके देख सकते हैं अगर जो आपको देखना है तो। तो चलिए अग्नि बैच का जो टाइम टेबल है इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं, ठीक है। अग्नि बैच का जो टाइम टेबल है इसको देख लेते हैं हम लोग कि क्लासेज आपको कैसे कैसे मिलेंगी, किस किस शेड्यूल पर मिलेगा, ठीक है। तो ये है अग्नि बैच का टाइम टेबल, जिसमें जीके और जीए है, ठीक है। इसको पढ़ा रहेंगे आपके सुग्रीम सर।
क्लास की टाइमिंग कितनी है? सुबह छः बजकर के तीस मिनट में। सुबह छः बजकर के तीस मिनट में छः तीस ए एम पर आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी। आप लोग इस क्लास को ज्वाइन करिए। ये टाइम इसलिए किया गया है कि आप लोग का क्लास जो रहेगा, ठीक है, स्कूल जाना होगा रहेगा तो क्या रहेगा, आपको सर पढ़ाएंगे साढ़े छः बजे से स्टार्ट करेंगे पढ़ाना छः तीस से। उसके बाद में पैंतालीस से तीस मिनट में आपकी ये क्लासेस ख़त्म कर देंगे, ठीक है। इसके बाद में आप दिन भर अपनी कॉलेज जाइए, पढ़ाई करिए अच्छे से, ठीक है। एकदम कब तक पढ़ाई कर सकते हैं? शाम सात बजे तक, ठीक है। शाम सात बजे तक तक पढ़ सकते हैं, साढ़े सात बजे तक आप Academy की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद में शाम में आपको क्या करना है, शाम में आपकी क्लास चलेंगी साइंस, जिसको पढ़ा रहे होंगे आपके एस का सर, ठीक है। पढ़ाना क्या है, पढ़ाना नहीं, आपको रिवीजन बस कराना है, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी पहले से सब कुछ पढ़ चुके हैं, ठीक है। इसकी क्लासेज क्या है, जो साइंस की क्लासेज है आपको पढ़ा रहे होंगे एस के सर रात में कितने बजे, साढ़े सात बजे, ठीक है। रात में साढ़े सात बजे से सात बजकर के तीस पी एम पर आपकी क्लासेज स्टार्ट हो जाएंगी। इसके बाद में रात का नौ बजे, ठीक है, रात के नौ बजे आपकी क्लासेज स्टार्ट होंगी मैथ की, ठीक है। मैथ में मैं आपको मिलूंगा, ठीक है, कितने बजे, नौ बजे, ठीक है। नौ बजे से आपकी मैथ की क्लासेज स्टार्ट होंगी, जिसके साथ में मैं आपके साथ में उपस्थित रहूँगा। मैं उन्हीं क्वेश्चन को सॉल्व कराऊंगा जो आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप लोग क्लास को अच्छे से ज्वाइन करिए, साथ में Academy की तैयारी करते रहिए। देखिए आपको कुल मिला जुला कर कितने ज़्यादा से ज़्यादा घंटे ये क्लासेस कितनी चलेंगी, पैंतालीस मिनट, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा कितने, पैंतालीस, फोर्टी फाइव मिनट की क्लासेस चलेंगी, ठीक है। फोर्टी फाइव मिनट की क्लासेस चलती हैं तो कितना, तीन क्लासेज है तो आप लोग जोड़ सकते हैं कितना, यहाँ पर पैंतालीस, यहाँ पर पैंतालीस, पैंतालीस, ठीक है। पैंतालीस पैंतालीस मिनट पढ़ाए गए। इसके बाद में पंद्रह मिनट आप लोग क्या करेंगे, इनका रिवीजन कर लेंगे, ठीक है। अपना स्टार देंगे, इस पर भी पंद्रह मिनट स्टार दे सकते हैं, इस पर भी पंद्रह मिनट स्टार दे सकते हैं। कब तक, जब तक एग्जाम पास नहीं आ जाता तब तक ऐसे नॉर्मल पढ़ते रहिए। कुल मिला जुला करके आप तीन घंटे इस पर टाइम देना है, ठीक है। आपके पास दिन में कितने टोटल ट्वेंटी फोर आवर हैं, चौबीस घंटे हैं, जिसमें आप लोग कितने सात से आठ घंटे सोएंगे, कम से कम सात से आठ घंटे तो लगभग सब लोग साथ जाते हैं, सात से आठ घंटे, ठीक है। इसके बाद में सात से आठ घंटे क्या होगा, आपका स्कूल चलेगा आठ घंटे तक लगभग अगर चलता है, इससे ज़्यादा स्कूल किसी का नहीं चलता, ठीक है। आठ आठ सोलह घंटे हो गए, ठीक है, सोने और पढ़ने का मिला करके, ठीक है। शेष बच रहा आपके पास कितना, आठ दूना सोलह और चार और चार, वही कितना बच रहा है, आठ घंटे बच रहे हैं, ठीक है। आठ घंटा आपने इसमें दे दिया तो अभी आपके पास कितना बच रहा है, पाँच घंटे, ठीक है। कितने बच रहे हैं, पाँच घंटे बच रहे हैं। पाँच घंटे में आप क्या कर सकते हैं, दो घंटे आप लोग इधर उधर दोस्तों यारों से मिलकर इधर उधर घूम सकते हैं। बाकी अभी आपके पास तीन घंटे बचे हैं, तो इन तीन घंटों में क्या कर सकते हैं आप, चाहे Academy की रिवीजन करिए, पढ़ाई करिए, ठीक है। तीन घंटे में आप Academy में जो स्कूल में पढ़ाया गया उसका नोट्स बनाइए, पढ़ाई करिए, ठीक है। एक्स्ट्रा होमवर्क वगैरह कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो आशा है आप लोग इस तरह से अगर जो मैनेज करते हैं तो पूरी पढ़ाई एकदम अच्छे से कर सकते हैं। मैंने क्या बताया, आपके पास कितने ट्वेंटी फोर आवर हैं, ठीक है, कितने ट्वेंटी फोर आवर हैं। मैं कलर चेंज कर ले रहा हूँ इसका, कितना ट्वेंटी फोर आवर है, इसमें आठ घंटे आपने क्या किया, स्कूल में स्पेंड किया, आठ घंटे आप लोग सोए, ठीक है, कितना सोलह घंटा टोटल हो गया। अभी आपके पास कितना बच रहा, आठ घंटा, ठीक है। आठ घंटे में आपने तीन घंटे क्या दे दिया, Academy की तैयारी के लिए दिया दिया। उसके बाद में बच रहा पाँच घंटा, Academy नहीं आपने क्या दे दिया, P M S S B scholarship के लिए दे दिया। इसके बाद में बच रहे पाँच घंटे, इन पाँच घंटों में क्या कर सकते हैं आप, Academy का रिवीजन कर सकते हैं, या फिर कुछ भी जो दिया गया है स्कूल पर उसका होमवर्क कर सकते हैं, या फिर अपने यार दोस्तों के साथ में घूम सकते हैं। पाँच घंटे तो वो इतना घूमेंगे नहीं, ठीक है, इसमें एक घंटा बहुत होता है आप के लिए। तो इस तरह से अगर जो मैनेज करते हैं तो आपकी तैयारी बहुत अच्छे से होगी और एग्ज़ाम दोनों क्वालिफाई करने का बहुत अच्छा चांस है, ठीक है। आपका Academy भी नहीं छूटेगा और ये भी देखिए कहा जाता है अगर जो आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे तो आपकी मेहनत रंग लाएगी, ठीक है। बिना मेहनत अगर जो कहते हैं सोचते हैं आराम करें क्या दिक्कत है, ठीक है, बस Academy की पढ़ाई करते नहीं करते नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं होगा आपका। तो आशा है प्यारे बच्चों ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। समझ में आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के पास में ज़रूर से ज़रूर शेयर करिए।